Hi everyone, I am Aditi Rana. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ लिस्ट उन इंपॉर्टेंट मस्कुलाइन जेंडर और फेमिनाइन जेंडर की जो बार बार एग्जाम में पूछी जाती है। फॉर एग्जांपल अगर आपसे पूछा जाए कि ऑथर मस्कुलाइन जेंडर का एग्जांपल है, इसका फेमिनाइन जेंडर क्या होगा, तो आप बताओगे ऑथरेस, ठीक है। ऑथर का मतलब होता है लेखक और ऑथरेस का मतलब लेखिका। सिमिलरली जो लिस्ट है उसे आगे देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो बैचलर है मीन्स अविवाहित पुरुष, इसका फेमिनाइन क्या हो जाएगा, अविवाहित स्त्री यानी कि स्पिंस्टर, ठीक है। और ये कई बार पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं बोर, ठीक है, इसका फेमिनाइन क्या हो जाएगा, saw. Same way brother in law का फेमिनाइन क्या हो जाएगा, सिस्टर इन लॉ, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे बक, बक का फेमिनाइन जेंडर हो जाएगा डोई, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे कॉल्ट यानी कि बछड़ा, तो इसका क्या हो जाएगा, फेमिनाइन जेंडर बछिया, ठीक है, बछड़ा का बछिया हो जाएगा यानी कि कॉल्ट का क्या हो जाएगा, फिली, ये पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं ड्यूक, ड्यूक यानी कि शासक, तो इसका फेमिनाइन जेंडर हो जाएगा डचेस, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं ड्रैक का हो जाएगा डक। हमने अभी देखा था कि जो मेल बतख होता है उसे ड्रैक कहते हैं, ठीक है, तो उसका हो जाएगा डक। सेम वे हमने मधुमक्खी का भी देखा था कि फीमेल को बी कहते हैं और मेल को कहते हैं ड्रोन, तो इस तरीके से हमें याद रखने हैं। एम्परर का क्या हो जाएगा, एम्प्रेस, ठीक है। एग्जीक्यूटर का क्या हो जाएगा, एग्जीक्यूट्रिक्स, ठीक है। इंग्लिश मैन का क्या हो जाएगा, इंग्लिश वुमेन। अर्ल का क्या हो जाएगा, पूछा जाता है काउंटेस, ठीक है। फॉक्स का क्या हो जाएगा, विक्सिन। फॉक्स हो गया मेल और विक्सिन हो गई फीमेल, ठीक है। जाइंट का क्या होगा, जाइंटेस। जाइंट यानी कि राक्षस, बहुत बड़ा राक्षस, और जाइंटेस यानी कि राक्षसी, ठीक है। नेक्स्ट जेंटलमैन, जेंटलमैन मीन सज्जन पुरुष, तो इसका फेमिनाइन वर्जन क्या हो जाएगा, लेडी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हंस की, ठीक है, हंस हंस नहीं, तो जो मेल होता है उसे कहेंगे गैंडर और जो फीमेल होगी उसे कहेंगे गूज, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं जो वारिस होता है लड़का उसे कहते हैं एयर और जो लड़की होती है उसे कहते हैं एयरेस, ठीक है। यहाँ पे एच साइलेंट है, ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जब आर्टिकल यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आप क्या यूज़ करोगे, आप एन का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, आप एन का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि यहाँ पे एच जो है ना वो साइलेंट होता है और ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे होस्ट यानी कि जो मेजबान होता है, ठीक है, तो ये क्या है, ये मस्कुलाइन जेंडर का एग्जाम्पल है, तो इसका फेमिनाइन जेंडर क्या हो जाएगा, होस्टेस, ठीक है। अगर खच्चर की बात करूं तो मेल के कहोगे ही मोल और फीमेल को कहोगे शी मोल, ठीक है। अगर मैं बात करूं हर्ट यानी कि हिरन की, तो H A R T hart masculine gender का एग्जाम्पल है, इसका फेमिनाइन जेंडर हो जाएगा रोई, आर ओ ई। नेक्स्ट बात करते हैं हॉर्स, जो हॉर्स होता है मेल को स्टैलन कहते हैं और फीमेल को मेयर कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं लड़का लड़की, लड़के को कहेंगे लेड और लड़की को कहेंगे लेस, ठीक है, L A double S. Next बात करते हैं लॉयन, लॉयनेस सब जानते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं साधु की, जो मेल होता है वो मॉन्क होता है और जो फीमेल होती है उसे नन कहते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं मास्टर और मिस्ट्रेस, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मैटरनल अंकल, मैटरनल आंट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मिल्क मैन, दूध वाला, मिल्क मेड, दूध वाली, ठीक है।
फिर बात करते हैं नेग्रो का हो जाता है नेग्रेस, ठीक है, नेप्यू का नाइस यानी कि भांजा भांजी, ठीक है, प्रीस्ट का प्रीस्टेस यानी कि पुजारी का पुजारिन, पीकॉक का पीहैन, ठीक है, पूछा जो जाता है वो है नेक्स्ट राम का ईव, ये पूछा जाता है। नेक्स्ट है स्वैन का निम्प, ठीक है, युवा का युवती। नेक्स्ट बात करते हैं शेपर्ड यानी कि चरवाहा का शेपर्डनेस, चरवाहने वाली, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं स्टेक का हिंड यानी कि जो लाल हिरन होता है, ठीक है, जो मेल होता है उसकी जो फेमिनाइन जेंडर है, जो फीमेल वर्जन है उसे कहते हैं हिंड, ये पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं घोड़ा, मेल होगा स्टैलियन और जो फीमेल होगी वो होगा मेयर। नेक्स्ट बात करते हैं सेल्समैन, सेल्स वुमेन, ठीक है, देखो सेल्स, सेल्स तो इक्वल है, मैन था यहाँ पे, यहाँ पे वुमेन हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं स्टीवर्ड का स्टूवर्डेस, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं सिग्नोर यानी कि जो इटालियन तरीके से संबोधन करते हैं सर का, ठीक है, सिग्नोर का सिग्नोरा, ये पूछा जाता है सिग्नोरा, ठीक है। सुल्तान का सुल्ताना। ट्यूटर, आप अगर बच्चे को मेल पढ़ाने आता है तो उसे तो आप ट्यूटर कहेंगे, और अगर फीमेल पढ़ाने आती है तो उसे गवर्नेस कहेंगे, लेकिन कई लोग उसे मिस्टेक करते हैं और ट्यूटर ही बोलते हैं, ठीक है। तो मेल है तो ट्यूटर और अगर लेडी है तो गवर्नेस, ठीक है। अगर जादूगर है तो विजार्ड है, और अगर जादूगरनी है तो वो विच है, ठीक है। अगर एक विदुर है तो विडोअर है, और अगर एक लेडी है, विधवा है तो वो विडो है, ठीक है। अब क्वेश्चन का पैटर्न देख लेते हैं कि किस तरीके से आएगा। कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको मान लीजिए मस्कुलाइन जेंडर दे दिया और पूछा जाएगा कि बताओ उसका फेमिनाइन नाउन क्या होगा, ठीक है। आपके पास चार ऑप्शन दे दिए एमसीक्यूज में, ठीक है। फॉर एग्जांपल पूछा पोस्ट मास्टर का फेमिनाइन जेंडर क्या होगा, तो आप बताओगे पोस्ट मिस्ट्रेस है। वाइस रॉय का क्या हुआ, तो आप बताओगे वाइस राइन हो गया, ठीक है। शिप का क्या हो गया, ईव हो गया, ठीक है, ये सब। तो इस तरीके से पूछा जा सकता है कि या तो आपको फेमिनाइन जेंडर देके मस्कुलाइन पूछेगा या फिर मस्कुलाइन देके फेमिनाइन पूछेगा। एमसीक्यू में चार ऑप्शन आपके पास होंगे, ठीक है। तो ये था एग्जाम का पैटर्न। इस वीडियो में इतना ही। अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।